इसमें दिया हुआ है a figure shows coefficient of friction between the block mu दिया हुआ है, सरफेस frictionless, अच्छा नीचे सरफेस frictionless दिया हुआ है, find the force acting between the two blocks. तो इसमें हम लोग एक्सेलरेशन निकालेंगे। इसका जो एक्सेलरेशन आएगा वो कितना आएगा, 18, ये आएगा 18 डिवाइडेड बाय कॉमन एक्सेलरेशन होगा। यहाँ पे हमने क्या लिया हुआ है, ये स्मूथ सरफेस दिया हुआ है, 18 डिवाइडेड बाय 6 दैट इज कितना तुम्हारे पास 3 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। अगर इनका एक्सेलरेशन कॉमन है, इनके बीच में स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है, तो इनका एक्सेलरेशन कितना आएगा, 3 आएगा जाके। अगर इनका एक्सेलरेशन 3 आएगा, इस डायरेक्शन में 3 आएगा, तो यहाँ पे हम लोग एफ एस की वैल्यू निकालते हैं, तो ये जाएगा F S minus two equal to two into three, तो एफ एस हमारे पास 8 न्यूटन आ जाएगा। इनके बीच में जब 8 न्यूटन का स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा तब ये ब्लॉक एक साथ पीछे मूव करेगा जाके। और मैक्सिमम फ्रिक्शन हमारे पास कितना है यहाँ पे, यहाँ पे एफ एस की मैक्स वैल्यू चेक करते हैं। एफ एस की मैक्स वैल्यू हमारे पास one by two into two into ten, that is कितना तुम्हारे पास 5 न्यूटन है। इसका मतलब है कि कॉमन एक्सेलरेशन के साथ नहीं चल रहा है, इसका, इसका मतलब है कॉमन एक्सेलरेशन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हुआ है, कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पास 10 न्यूटन आएगा। इसका मतलब यहाँ पे मैक्सिमम फ्रिक्शन 10 न्यूटन का है और हम फ्रिक्शन फोर्स जो लगा रहे हैं 8 न्यूटन का लगा रहे हैं, इसका मतलब इनके बीच में स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा और स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा तो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितना है, 8 न्यूटन के बराबर है, ठीक है।